पेड़ पौधे उगाना हमारे संस्कार हैं। पेड़ पौधे उगाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले एक सीड लो, फिर एक छोटा सा गट्ठा खोद कर उसमें सीड को डाल दो। यही है हमारे संस्कार। अब यहां बागने का कोई प्लान मत बनाना डालतन सा। ओ, क्या आइडिया या। कोई था, गड़ा, कुछ समझ में आया भाईया। बागने का रास्ता, हम इसकी मदद से रात को गड़ा को दें और इसमें कोई शक्त लाए। अरे, चाय की केतली। यह मेरा काम चूँका रहा है। इन बच्चों को तो गड़ा खोदना भी नहीं आता है। तो भाईयो, हम यहां गड़ा नहीं खोड़ सकते हैं, क्योंकि यहां गाउ है। उस पर नदी है और इस पर घना रेकिस्तान। इसलिए बच्ची सर्थ यह जगा। हमें 500 मीटर लंबी सुरंग बनानी होगी। 500 मीटर वो भी इससे महीने लग जाएंगे। तुम्हारे पास कोई बेटर आइडिया है, घंचक करो। अरे इस चाय की कितली से धुआ क्यों निकल रहा है। मैं धुआ नहीं हूँ, ना समझ, मैं जीनी हूँ। अच्छा, अगर तुम जीनी है तो जेल में क्या कर रहा है। मैं जीनी हूँ, जो विश पूरी करता है, एक आदमी कितिन विशिस। तुम चार हो तो टोटल बारा विशिस हो गई। अरे मुझे एक सेंड़ विच आए। येलो। एक कुकड़ी मिल सकती है क्या। येलो। एक मिनाट, इसका मतलब ये जीनी हमें एक सेकेंड में सुरंग बनाकर दे सकता है भाईयों। अब कुछ भी मांगना बंद कराओ, समझाए। एक कुली मुझे को ठकड़ी चाहिए। चुपाजाओ। येलो। बहुत खुब। मैं तुम्हारा मन पड़ सकता हूँ। इलना चाहते हो ना। येलो। हो गया। ध्यान से सुनो गोचु। हमें यह से यह तक सुरंग चाहिए। हो गया। हमें एक असली सुरंग चाहिए जो यह से शुरू अकर 500 मिटर पस्ट्रिम की तरफ निकले समझे। येलो। सुरंग ऐसे होनी चाहिए जिसमें हम फिट हो जाए हैं न। येलो। क्या हुआ। जाओ फिट हो जाओगे। इसका सातला चलो। हमारी विशस अभी पाकी है। हमारी विशस पूरी कर दो। अपनी विशस वेस्ट करने से अच्छा है कि तुम मांग लो जेल से। चुटकारा। अगया मस्तवल आइडिया। हमें यहां से भागना है लेकिन नॉर्मल साइज में कोई शक। अब तुम समझे। येलो। हम अजाद हैं अजाद ही मिलगा। अब बस बहुत हो गया। हमें यहां से दूर ले चलो। बहुत दूर। इक्साट्ली कितना दूर। हजार किलोमेटर साउथ की तरफ स्मूध लैंडिंग। कोई मजाक ना है। येलो। मैंने स्मूध कहा था। तुमने स्मूध लैंडिंग कहा था। स्मूध टेक आफ नहीं कहा था। पुर्सी की बेटी बान लो। बॉसम बिगडने वाला है। येलो। कि अंशा किलोमेटर दूर लेजा। लेकिन किसी शाल जागा पाख। छोलता था। चिलाने की जरूरत नहीं। येलो। किसी को तेरना आता क्या समल कर तुम मेरा मत पर सकते हो ना तुम मेरा सपना पूरा करो कुछ ऐसा जो डाल तन्स के लिए बेस्टा अरे भाईया एक और बैंक लूटते हैं आज इस वक्त हम उस जेलर की शकल देख बाते हैं तुम्हारी आखरे विश पूरी होगी कभी कभी लगता है कि तुम बाग जाओ वहीं सब के लिए अच्छा होगा कुरियर सर्वीस क्या कुरियर सर्वीस मेरा पैकेज चल्दे से मेरा पैकेज नहों नीचे से कैसे खोलेगा भाई यह 강 यह यह नहीं को लेंगा ल проб ng a look तो मेरे प्यारे बाईयों पेश है यहां से भागने का एक नया मस्तवला आइडिया यह जीजी एक जिराफ इस नन्य मुन्य प्राणी की मदद से हम कैसे भागेंगे बाई इसकी गर्दान पर चड़के घौचू रात को जीजी को दिवाल के पास ले जाएंगे चोड़कर दिवाल क्रोस करेंगे और तरा अजात है लेकिन इसे देखो तो यह कितना चोट उसा है भागने के लिए प्रजाती का है जो एक दिन में 20 इंच लंबा होता है इसका मतलब होगा कि हम जल्दी आजाद हो जाएंगे कोई शाथ हो इसने मुझे अपनी मम में सब्जा क्या अंदर क्या चल रहा है मैं मेरे सप्राइज अब जल्दी से दर्माजा खोलो और मेरा गिंट मुझे दे दू अधना सोर काह कर रहा हो शोर क्या श्लाशो एंच अधर के नेंचे का भाई बाए कुछ नहीं कि अज्टिक आप अशा लग्रा जैसे हमा पथरों पर सोया था पथर परी सोया था थे प्थर परी सोया थे तुम सही कह रहे थे इसकी हाइट तो देखो जरा वा जीजी बहुत अच्छ है इस बीट से तो हम तीन दिन में बार निकल जाएंगे जीजी मरी बैटी जीजी मुझे तो कभी शाबाशी नहीं थी मुझे मेरे सप्राइज कब मिलेगा यह देखो वानत तुमारे लिए पानी रखा है और आज रात को हम धेर सारा टेस्टी काना काएंगे ताकि तुम जल्दी बड़े हो जाओ मुझसे तो कभी ऐसे बात नहीं की अब बहुत हो गया जल्दी से मेरा गिफ मुझे दे दो जीजी मेरे बेटी जीजी देखो मम्मी वाप बसा गया क्या ऐसे क्या मुझ देख रहा हो यह जल्दी बड़ी हो जाओ इसलिए अब चला जीजी के लिए काना लेके आता जीजी को यह पसंद आगा का चकर ठिंगुचांद आजकल वेजिटेरियन बन गया हो का वह हमने चोटी से चिपके लिपा लिया यह कुछ इंतने साइस की जीजी मामी अब तक नहीं आई देखा तुमें ऐसे ही छोड़कर चेली गई पार्टी में सार्कस रखी है यह मेरा अब तक का बेस बोद्य होगा और गार्ड्स को पता चल गया तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी भाई जले दो पता मैंने जिराब जाते हुए देखा अरा जिराब खुशाया है अंतर कैसे आया यह ओ मैरे जीजी सब तुमें चोड़ पहुचाएंगा है हम तुमें यहां से बाहर निकालते हैं अरे बाई कहा हो तुम इधर इधरियों मैं घोचाएंगा जीजी को पकड़ ले उससे पहले हमें कुछ करना होगा चला जीजी जीजी यह जीजी जीजी वह उसे चलती से ढूंड़ा जीजी तुम कहा हो बात तुमारी मम्मी बोल रहा हो जीजी तुम छीकते हो आना मेरी जीजी मिली गया उससे पकड़ना ही हो का चलो जलते ही भाग जाते हैं मदद के लिए शुत्रियाग हमें दिवार के पास ले चला जीजी गेट सेट कर अब हमें आपी बाद दे टू यू जीजी तुम सही करे थे थे थेंक्यू जीजी जलो करता है लेकिन इसके आपोजेट अरे हाँ रोना बंतरो जो जब भी तुम्हें याद आए तुम उससे मिलने जा सकते हो अ लेकिन अपनी सदा काटने के बाद मेरे बाई मैं हूं ना आए तुम्हारी मा ने भेजी है अरे वाँ छोटू और उसके जादू ये पैंग्वेंज एक बुक् इसमें बिल है बिल है बिल है क्या डेंटेस्ट का बिल दस हजार रुप है वो सब अरे मुझे कुछ दिख नहीं ना विलियम क्या तुम मुझे ये पेंग्विन स्टोरी पढ़के सुनाओगे प्लीज ये होई ना बात माने चुपके से हमें बॉम बनाने की बुक बेजिया है अम आज रात ही जेल के तरवा से कोड़ा देते हैं जानता हूं जानता हूं मुझे भी चीनी पसंद है लेकिन जेलर साहब का ओर्डर है ना रस्ता साफ है लिया ना चला निकला बराबर मिक्स करो और हो गया बॉम तयार जलो टेस्ट करते हैं ये खाने की चीज नहीं गौंचू बार थूख दो चल दी अरा नहीं थूख नमान नहीं नहीं कुछ भी नहीं हुआ बॉम का धमा का क्यों नहीं हुआ और ये तो माशमेल है अगर ये माशमेल है तो इसको दिवार पर फेक कर दिवार को खा जाते और फिर लेंगे कल्टी डालता है कमरे की तलाशी लेने का वक्त आ गया है ये जिदा है मेरे प्लेनेट से महमान आए है मेरे तोस्त मुझे लेने आ गये है क्या बात है ये क्या चीज है अरे मेरी मुंबत्ती मिल गई मुझे लगा मैने गुमा दी पारी नहीं मिलेगे स्वाज से संपन इससे अची डिश मैने नहीं खाई क्या है ये बताव इवाश मेलू है इससे जब्द किया जाए हमेवत्ता पेली वापस जाया है जेलर साब कैदी उने चीनी के लिए असन्स कारी आंदोलन किया है वो कैदी नहीं बच्चे हैं बच्चे मैं बात करता हूँ जल्दी ता पेली लेकर निकलास है अरे वा मों बद्धी अच्छा कहां है वो मैं आ रहा हूँ अंधीरा बहुत है डर लग रहा है मुझे चिंता मत करो पाच्चे मुझे पता था शेरू तुम्हें दूसरे प्लैनेट के लोगों के लेंडिंग करवानी होगी चला हर जागा माशमेलो ही माशमेलो अरे वाय यह तो मजा ही आ या कई जेलर पागड हो गैसे प्लान सेम रखता है पीछा के दर्वाजे से कल्टे खाना चालू करा यह कैसी संसकार है जेलर साब माशमेलो की तरह दिख रहे है जेलर साब देखो डाल्टन्स दीवार खा रहे है ओ मैं भी खाओ अच्छा एडिया है इस टैंड से शुरू करता हूँ दोली दर्वाद नहीं जा सकते क्या मुझे ये सारा खाना है तो कि लाइट देखा अक्रम में आजादी मिल ही गए ताल्टन्स भाग गया अलाव बजाओ बस दो मिनट रुक जाए आखरी बाला जरा खा लेता हूँ तुम वापस जा रहे हैं मुझे लिए बिना वापस जा रहे हो तुम्हें शर्म नहीं आखी क्या मुझे भी साथ में लेचलो पारा पीछा हमारा पीछा कर्वा चलो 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 पार अट डाल्टन्स लोग बहुत होगे चलो निचा उतरा हम बस गए हैं यहां काश बम्मी की बात सुनके चीनी खाना छोड़ देता फिर से नहीं संसकारों में बैलन्स होना जरूरी है इससे किसी को नुक्सान नहीं होगा मार्शमालों से गिरे डाल्टन्स आ रहे हैं कि बीद ठीक होते ही हम स्पेश्शीप से रवाना हो जाएंगे मेरी प्लेनेट मैं आ रहा हूं अ आ ना चिट्टी आये है इस तुम्हारी चिट्षाह यह थूंनरी और और रहे हूं टमाम शभूतों के नजर रखते हुए अलत आपकी सजा एक सुपचास साल और बढ़ाने का सरकार को आदेश देती है, एक ही क्या? मेरी बदली मेरे गाउ के जेल में की जारी है, अब मेरी माँ मुझसे जब चाय मिल जकती है हम इसकी जगल लेकर गाउ के जेल में चले जाएंगा, वो देको अजार रुपे की नोट, को है? हमारे पास इतना वक्त नहीं है जला साप, जरा सोच ये एक बेबस मा, को सो दूर अपने प्यारे बच्चों का इंतिजार कर रही है, कोई शाक ठीक है, लेकिन मैं तुम्हारे साथ चलूँगा, देखू वहां की जेल कैसी है, हाँ, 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 मेरा थोड़ा सा सामान गाड़ी में रखवा दो, वाँ, लगता है हम समंदर में हैं, तभी मुझे कब से मचलियों की खुचबू आ रही है, सुनो भाई क्या हम समंदर में मचलिया पकड़ सकते हैं, हाँ, नहीं, ना ढूब रही है, खत्रा, पहले मुझे बचाओ, बाई-बाई, मिस बेटी, जेल का ठीक से ध्यान रखना, ये कहा जा रहे है, संसकारी गाओं के किसी संसकारी जेल में, मैं तुम्हें छोड़ूँगा, नहीं, ये हमारे संसकार नहीं है, बॉब, चलो मुर्गा बनो, इसे कहते हैं, बिना मैनत के भाग जाना, चलो एक के बाद एक कुदा, अलब मुचा, क्या कर रहे हैं तुम्हें वापस उपर खीचा, मैं तुम्हें उपर खीचू ये हुद नीचे, आओ भाई, आज रात यहीं केंगे डालटन्स, आहा, चांद तारों के नीचे सोना है, आपका टेंट तयार है, सार, मिस बेटिक खुंखार मुझरिमों के बीच अकेली है, आशा है, सब कुछ ठीक ही होगा, संसकार ही मूर्ते, लेकिन किसी चीज की दुख कमी है, हाँ, ना होगा, चलो मूर्गा बनो, ओ, कलर लाइन के बाहर जा रहा है, खाना खाके मज़ा ही आ गया है, चलो तुम लोग सब टाइम पर सो जाना, कल लंबा रास्ता तै करना है, ला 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 चलो इनके अलिए मा डालटन की लोरी गाता है, पच्च पन में मा में ऐसे ही सुलाती थी, वावा देखो जोगनू, नाय लब उचा, नाय बाय चलो बाय लो बाय, बाय, बाय बाय दाल तंस का आ गय वो डाल तंस का हाग गय वो डाल तंस चलो एक के बाद एक कुदना गाड़ी रोको बाहर निकलो डाल टंग्स हम यहां आरांग करेंगे कितने खुबसूरत जगह है चलो घोडों को पानी पिला दो नहीं पिला सकते पानी जहरीला है इससे दिमागी संतुलन बिगड़ सकता है आहां कुदरत का ऐसा करिश्मक कहीं नहीं देखा मैंने याला पानी पिला लंबे सफर में दोस्त ही दोस्त के काम आता है है ना लाओ ऐसुगत पैसा और अपैसो का समंदर या ना संतुल पतलीत आल इपर जलाए हम लगता है हमें सफर आगे बढ़ाना चाहिए क्या कहते हो कि गाव की जेल में पहुंचने से पहले हमें भागना होगा वर्ना प्रोब्लम हो जाएगी आँ मुझे मेरी चछी वापा दो बाब ये जगड़ा बंद करो वर्ना मुझे तुम्हें बेहोश करना होगा प्यारे कलिक जेला दोबारा मिलकर अच्छा लगा मेरा नया कह दिका है कैसे बता वो हम से गुम हो गया एक और तो संसकारी तीर आप तो बार जल्दी आगे चेलर सहाँ अचेद ये रहनाव का चेद जल्दी से भर देता हूँ हर बार माही क्योँ अचेद एक अधिस घापी मैं परिशान हो चुका हूँ सारा दिन यहीं चिंता लगी रहती है कि डाल्टन्स भागना जाए अब फिक्र मत कीजिए डाल्टन्स इतने संसकारी नहीं कि वो काम्याब हो जाए लेकिन होगा तो जो डाल्टन्स दिर्वाजे को चिपक के क्यों खड़ा है जरूर कोई नया गेम होगा मैं भी खेला से इख लेता हूँ वो लोग हमेशा भागने का मौका ढूनते रहते हैं मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूँ चिपकना बंटन्स देखो देखो जो डाल्टन्स क्या तुमने देखा नहीं यहां कोई नहीं है जेलर सहाब आपको आराम करना चाहिए मस्तोला आइडिया है हम जेलर को यहां यकिन दिला देंगे कि उसको हर जेगा सिर्माई देखता हूँ और चब आप असली में भागेंगे वो सोचेगा कि यह उसका भ्रॉम है हाई जो और जो क्या चल रहा है लाइक में मुझे तो दो जो डालता दिख रहा है यह तो प्रॉब्लम हो गई अब मुझे दो दो जो पर नजर रखनी होगी दो जो पर नजर रखने के लिए दो शेरुकी जरूरत होगी एक दो किसी और चीज के बारे में सोचिए अपने संस्कारों पर फोकेस कीजिए जैसा मैं कर रही हूं ऐसा करिये यूपी हाँ बस यह हमारे संस्कार है बै तो बिलकुल ठीक हो गया हूँ वह आ गया हुष बढ़े स可是 क्यो में臨 होगी वह आजिए हो काजिए यूपी हुपी ॥ौपी हुपीína पी ऑ्टों जो कि झाल कि उजडी हुपीर हुप हुपी मैं हुप Мих आप ठीक तो है जेलर साब हाँ हाँ बस बहुत से जो दिखाई दे रहा है तो भाया तया देखो ये तुम खुश हो और ये तुम दुकी और ये तुम हो गई गुसा और बसकरा आज हमारा ग्रांट फिनाल है हमें जेलर साब को यकिन देलाना होगा कि उसकी तबियत खराब है और उसके बाद हमें मिलेगी आजाद रहे जेलर साब को संसकारी आराम करने की सक्थ सरूरत है और ढलतिनस का कुछ तो करना ही होगा जाओ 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 ज। जाओ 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 तो आप आओ हमारा काम हो गया मैं तो तुम्हें ही ढून रही थी जेलर सहाब की तब्याता कुछ ठीक नहीं है इसलिए तुम कुछ दिनों के लिए उनके सामने ना आओ तो अच्छा होगा बदले में तुम्हारी लिए एक संस्कारी सप्राइज है यहां से बाहर निकलना तो ना मुंकिन ह अब क्या कर रहा है मेरा प्लान तो फ्लोप होगा देखो भाई वी आईपी ट्रीटमेंट है मेरी बात समझे समझा मुझे जो नहीं दिखाई देता ब्रहम पे ध्यान नहीं दूंगा और संस्कारों पे फोकस करूंगा मैं जेलर हूँ अंदर राजा ये जेलर से प्लान समझ जाएंगा मिस बेटी चाहती है कि मैं तुम सब को ना देखूं लेकिन शायद वो गलत है तुम्हें देखकर और छूकर मैं खुद को विश्वास दिलाऊता कि तुम सब एक साधरा कह दी हो और मुझे हर जगा निखा नहीं मैं जानता हूँ तुम सिर्फ एक जो हो और बाकी सारे मेरे भ्रम है जो मुझे नजर अंदास कर देने चाहिए तुम जो चाहे वो कर लो क्योंकि तुम एक भ्रम हो और मेरा कुछ नहीं बिगाड सकते हाँ मेरा भ्रम दर्वाजा बंद करके जाना चाह भी मिल गए भाईया चला अब तो मुझे पता लगा ना होगा कि इतने सारे जोज में से असली जोग कौन है असली जोग कभी अच्छा काम नहीं करता अब मैं सिर्फ और सिर्फ मेरे दिल के सुनूंगा क्योंकि मैं अच्छा शेरू हूँ हाँ अब हमेज की कोई सर्रत ना है अपने आपको मेरे हमाले कर दो तुम्हारे की एक सजा तुम्हें मिलेगी जरूर मिलेगी अच्छा नजापक काट लिया अच्छा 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 चारो चारो अच्छा भाई जरू अच्छा मत करो यह असली जो नहीं है मेरा प्रम है आई जी पुतला लगता है यह जार्जिंस की यहां से भागने की सासश थी यह एक और यह दो लग जो तुम का से हो बापी जो हूँ अरे यह तो जेलर साब है तुम अपने आपको बहुत पसंद करते हो ना इसलिए तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज है अरेवा मैं कितना अच्छा दिखराऊ हूँ на इत 0